है खूबसूरत ये पल, सब कुछ रहा है बदल, सपने हकीकत में जो ढल रहे।
Hello guys, welcome to our YouTube channel. और आज हम सीखेंगे एक रील को एडिट करना। तो सबसे पहले आपको दो फ़ॉन्ट्स डाउनलोड करने हैं। फर्स्ट फ़ॉन्ट जो है वो बार्लो बोल्ड फ़ॉन्ट है, उसको आप गूगल पे टाइप करो, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रही हूँ टाइप। सो आप सिंपली टाइप करो और आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ दिख जाएंगे। तो मैं फ़र्स्ट वाली वेबसाइट पे क्लिक करूँगी, गूगल फ़ॉन्ट्स पे। गूगल की भी एक वेबसाइट है जहाँ पे सारे फ़ॉन्ट्स अवेलेबल होते हैं, जो भी मतलब या जो भी बेसिक फ़ॉन्ट्स होते हैं वो सारे अवेलेबल होते हैं। सो यहाँ पे आपको अलग-अलग तरीके के फ़ॉन्ट्स दिख रहे हैं। तो आप चाहो तो एक एक करके जो भी आप you download करना चाहोगे, बोल्ड, सेमी बोल्ड वो कर लो, या फिर पूरी फैमिली डाउनलोड कर सकते हैं इस फ़ॉन्ट की। सो मैं फैमिली डाउनलोड कर रही हूँ, शायद कुछ और यूज़ में आ जाए, तो डाउनलोड फैमिली। वैसे एक बात है, एज अ ग्राफिक डिज़ाइनर हम जितने फ़ॉन्ट्स डाउनलोड करते हैं उतने हम यूज़ कभी नहीं करते हैं। सो ये एक मेरे पास ज़िप फाइल आ गई है यहाँ पे। इस ज़िप फाइल में जो भी मुझे फ़ॉन्ट्स चाहिए उसके ऊपर मैं डबल क्लिक करूँगी, जैसे बोल्ड चाहिए तो डबल क्लिक, और बस यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे इजीली क्लिक करो और फ़ॉन्ट जो है वो डाउनलोड हो जाता है। तो सिंपली एक ज़िप फाइल होती है, उसको आप अनजिप करो, then उसके ऊपर इंस्टॉल क्लिक करो और फ़ॉन्ट आ जाता है आपके फ़ोटोशॉप वगैरह में। सो, हमें ये वाला फ़ॉन्ट मिल गया है यहाँ गूगल फ़ॉन्ट से। अब हम सेकंड वाले फ़ोन फ़ॉन्ट लेंगे रील्स के लिए, वो है ब्रीदिंग फ़ॉन्ट। सो हम यहाँ सर्च कर लेते हैं ब्रीदिंग फ़ॉन्ट। सो ये वाला ब्रीदिंग फ़ॉन्ट, I think ये वेब, अगर आपको फ़ॉन्ट्स डाउनलोड करने हैं तो एक तो गूगल फ़ॉन्ट्स की वेबसाइट पे और दूसरा ये डिफॉन्ट फ़ॉन्ट डिफॉन्ट डॉट कॉम जो वेबसाइट है, ये दो जहाँ पे सारे ही फ़ॉन्ट्स मिल जाते हैं ईजिली। सो ये वाला मैं डाउनलोड करके सेम उसी फाइल को अनजिप करके और अब इस पर डबल क्लिक करूँगी, जो फ़ॉन्ट का फ़ाइल है ये वाइट वाला, यहाँ पे अनजिप, इस पर डबल क्लिक करना है और यहाँ पे देखो ऊपर प्रिंट और इंस्टॉल आ रहा है, इंस्टॉल पे आप क्लिक कर दो और आपका जो फ़ॉन्ट है वो प्रीमियर, फ़ोटोशॉप और इलस्ट्रेटर तीनों में आ जाएगा डाउनलोड होके, ठीक है। सो, अब हम Premiere Pro को ओपन कर लेते हैं क्योंकि मैं रील्स इसमें एडिट करने वाली हूँ। अगर आपके पास Premiere Pro नहीं है तो आप इसी तरह, अगर आपके पास फ़ोन है तो आप इसको ईज़िली अपने लाइक कैनवा में कर लो, आप कैनवा में इसको बना सकते हो, चाहो तो इन शॉर्ट में बना सकते हो।
सो, यहाँ पे पहले हम प्रोजेक्ट ओपन कर लेते हैं और ये सारी सेटिंग पे चेक कर देते हैं एक बार। और अब मुझे यहाँ पे एक सीक्वेंस क्रिएट करना होगा। सीक्वेंस मतलब कि मुझे किस साइज़ का डायमेंशन का वो चाहिए, मतलब कैसे बोलूँ, किस साइज़ का आपको आर्ट बोर्ड चाहिए जिस पे आप ये रील वगैरह को एडिट करोगे। तो सीक् आप यहाँ पे सिंपली जाओगे तो यहाँ पे क्लिक करते हैं सीक्वेंस पे, तो यहाँ पे सेटिंग नहीं आ रही। तो अभी नीचे वाले बॉक्स में जाके लेफ़्ट की साइड क्लिक करना और यहाँ देखो सीक्वेंस आ रहा है, न्यू आइटम में सीक्वेंस, ठीक है। यहाँ पे आप ले लो, इस पर क्लिक कर देते हैं डबल। और यहाँ पे मैंने पहले से इंस्टाग्राम रील का एक बनाया हुआ है सीक्वेंस, आप लोग इसको बना लो, बहुत इजी होगा। यूट्यूब, इंस्टाग्राम रील और शॉर्ट्स, तो इससे आपका टाइम बहुत बचेगा और याद भी ज़्यादा नहीं रखना पड़ेगा कि किस डायमेंशन का क्या है। सो ये वाला हम ले लेते हैं सीक्वेंस। अब यहाँ पे मैं एक बार सेटिंग दिखा रही हूँ आपको कि क्या क्या सेटिंग है ताकि आप कंफ्यूजन ना हो। तो ये सारा कस्टम, इसका ये क्या नाम ninety twenty one thousand eighty, ये सारा हम देख रहे हैं, ये सीक्वेंस है, ठीक है। आपको सेम टू सेम सीक्वेंस लेना है। अब हम फाइल को इंपोर्ट करना चाह रहे हैं पहले एक। सो, जिस फुटेज पे आपको काम करना है उसके लिए आपको उसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। बस वही सेम आप आ, क्लिक करना एंड then import का ऑप्शन आएगा, इंपोर्ट कर लो। सो, ये वाली फुटेज है, ये मैंने पिक्साबे से ली है। बेसिकली आप पिक्साबे पे आपको मिल जाएगी फुटेज। पिक्स जितनी भी सुंदर सुंदर जैसे लोटस, ट्रेन, वेदर, ये सारी फुटेज जो है वो पिक्साबे पे काफ़ी अच्छी मिलती हैं, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो ये दो तीन वेबसाइट हैं जो मैं आपको बता रही हूँ। एक तो Google fonts, DaFont and then third is Pixabay, ठीक है। सो, यहाँ पे इसको हम स्केल एडजस्ट कर लेते हैं, थोड़ी सी छोटी थी तो स्केल कर दिया और पोजीशन को आप लेफ़्ट राइट अप डाउन जो भी करना चाहो वो कर लो यहाँ से। और अब ये पूरी फ्रेम साइज़ में फिट हो चुकी है आर्ट बोर्ड के ऊपर, ठीक है। और हमारी ये जो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, ये इस तरह की कुछ फुटेज है। ये ट्रेन मूव हो रही है, ट्रेन को मैंने साइड कॉर्नर में करा है। अगर आप देखोगे तो मैंने राइट साइड में ज़्यादा रखा है ट्रेन को, ताकि इधर की साइड ग्रीनरी रहे और उधर की साइड मूवमेंट रहे। सो, अब मैं इसको क्या कर रही हूँ, थोड़ा कलर करेक्शन करने की कोशिश कर रही हूँ। तो जब आप यहाँ पे लुमेट्रिक कलर पे जाओगे, यहाँ पे साइड में पैनल आ रहा है इफेक्ट, एसेंशियल ग्राफिक, उसी में लुमेट्रिक कलर भी आ रहा होता है, वहाँ पे आप ऑटो करके एडजस्ट कर दोगे तो ये कलर काफ़ी सही हो जाएगा पहले से, ठीक है।
सो, यहाँ से हम टेक्स्ट ले रहे हैं। नीचे आपको टी दिख रहा होगा पैनल में, वहाँ से लो और स्क्रीन पे क्लिक करो आर्ट बोर्ड जहाँ पे है जो फुटेज है, और आपको सिंपली वहाँ पे जाके टाइप करना है अपना जो भी आप लिखना चाहते हो। तो मैं तो हो इस पे टेक्स्ट आइकन आपको ये दिख रहा है ना, यहाँ पे क्लिक करना है, उससे आपका टेक्स्ट टेक्स्ट आ जाता है प्रीमियर में। अब मैं इसको थोड़ा जूम इन कर रही हूँ ताकि मैं वहाँ पे जहाँ टेक्स्ट लिख रही हूँ वो जगह मुझे क्लियरली दिखे, ताकि एडजस्टमेंट हो सके। ठीक है, तो इस तरह से टाइप करके दिखा रही हूँ मैं। सो यहाँ पे मैं लिखूँगी, यहाँ मैं लिखूँगी ट्रैवल। ठीक है, ये बार्लो बोल्ड फॉन्ट है जो आपने डाउनलोड करा था सबसे पहले। यहाँ पे आप ट्रैवल टाइप कर लो। Then second में मैं लिखूँगी ट्रैवल द वर्ल्ड, मतलब ट्रैवल द वर्ल्ड वर्ल्ड है। सो वो आप टाइप कर लो एक बार। और द वर्ल्ड जो ट्रैवल है उसको हम बार्लो बोल्ड फॉन्ट में रहने देते हैं, और जो नीचे का द वर्ल्ड है उसको हम ब्रीदिंग फॉन्ट में कर लेते हैं कन्वर्ट, उससे वो थोड़ा अच्छा लगेगा I think. तो आपको मैं यहाँ पे डायमेंशन भी मेंशन कर रही हूँ कि बार्लो बोल्ड को आपको रखना है 147 और ब्रीदिंग फॉन्ट को आपको रखना है 78.3 इस फुटेज के लिए।
वैसे मेरा प्रीमियर थोड़ा सा हैंग होता है जब भी इस पर ज़्यादा लंबी फुटेज पे काम करो, शॉर्ट वाली पे तो ठीक हो जाता है। सो, अगर आपका प्रीमियर के साथ भी इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझे कमेंट में बताना कि इसका कोई अच्छा सॉल्यूशन है या कितनी रैम रखनी चाहिए ताकि प्रीमियर कम हैंग हो और अच्छे से वर्क करे, मतलब क्या आइडियल रैम वगैरह होनी चाहिए प्रीमियर को स्मूथली वर्क करने के लिए। मैं कमेंट में आप लोगों से जानना चाहती हूँ। वैसे तो मुझे आइडिया है पर मैं देखना चाहती हूँ कि आप लोगों को कितना आइडिया है कि क्या स्टोरेज वगैरह का होना चाहिए, ताकि हम फिर उसी हिसाब से एक वीडियो बना देंगे जिसमें हम मेंशन करेंगे कि किस तरह का सिस्टम आपके पास अवेलेबल होना चाहिए अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर हो। तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट को एडिट कर रही हूँ, इसका फ़ॉन्ट चेंज करूँगी, नीचे का द वर्ल्ड का, ट्रैवल का तो हमने 147 कर दिया है, और थोड़ा बहुत मैं देखूँगी ये सेंटर में है या नहीं है तो अलाइन भी कर दूँगी उस हिसाब से। तो ये ब्रीदिंग फ़ॉन्ट है, ये कितना अच्छा लग रहा है, दोनों का कॉम्बिनेशन काफ़ी मतलब फॉर्मल और काफ़ी यूनिक अच्छा सा लग रहा है। सो, मैं एक एक चीज़ को ट्राई करके देख रही हूँ, ऐसा नहीं कि रिकॉर्डिंग के दौरान मैंने एकदम से सब कुछ एकदम फॉर्म में रिकॉर्ड करा हो, मैं सब ट्राई कर रही हूँ कि क्या फ़ॉन्ट के साथ अच्छा लग रहा है, इसे सेंटर रखना चाहिए, लेफ़्ट अलाइन रखना चाहिए, राइट अलाइन। तो आप लोग ट्राई ज़रूर कर रहा करो ये चीज़ें, ये नहीं कि जो भी वीडियो में बोला सेम टू सेम कॉपी करना है। अगर आपको लगता है कुछ आप अलग कर सकते हो तो वो करा करो, और मुझे कमेंट सेक्शन में भी बताया करो कि आप इस वीडियो में और क्या अलग कर सकते थे, या ये वाली जो रील थी वो और ज़्यादा अच्छी कैसे बन सकती थी, ठीक है। सो ये वाली सारी टेक्स्ट की एडजस्टमेंट हो गई है हमारी।
सो, अब हमारा ये जो हो गया है पूरा टेक्स्ट का अब हमें क्या चाहिए हमें इस टेक्स्ट के ऊपर एक सन सूरज की जो किरणें होती हैं उस टाइप का कुछ हाफ़ सन चाहिए लाइक सन का आधा सर्कल हो और उसके ऊपर रेज हो जो भी सनराइज़ होती है ना उसकी रेज तो हमें कुछ ऐसा एलिमेंट चाहिए। तो सिंपली आप गूगल पे टाइप कर देना सन रेज पीएनजी या सन रेज वेक्टर ऐसा कुछ इमेज आएगा। और वहाँ से वो इमेज आपको क्या करना होगा सिंपली इलस्ट्रेटर में ड्रैग करके और उसको ट्रेस करना है। एक बार मैं आपको करके ही दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले आप इलस्ट्रेटर ओपन कर लो। Now we will take this image हाँ। इसको एक बार ओपन कर लेते हैं। सो ये इमेज ओपन हो गई, आपको दिखना नहीं रहा होगा क्योंकि वाइट बोर्ड वाइट है। इसको मैं थोड़ा साइड में करके दिखा देती हूँ। सो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ और ये रहा, ये इस तरह की कुछ इमेज है, ठीक है। तो अब ये मेरे को वहाँ पे मिल गया था पीएनजी फॉर्म में, तो मैंने इसको इमेज ट्रेस कर लिया है पहले से। सो अब मेरे को बस क्या करना है, मैं इसको आउटलाइन स्ट्रोक में चेंज कर लूँगी, पाथ पे जाके आउटलाइन स्ट्रोक, क्यों? ताकि हम इसके जो लाइक फिलिंग भी चेंज कर सकें और स्ट्रोक का कलर भी चेंज कर सके। देखो अब ये एक एक पार्ट में डिवाइड हो गया है, तो आपको फिल में ब्लैक कलर दिख रहा है और स्ट्रोक में आपको कोई कलर नहीं दिख रहा। तो अब मैं कोशिश करूँगी कि इसको ऑफसेट पाथ में, ऑफसेट पाथ का मतलब ये है कि आप ये जो आपको साइड में रेज दिख रही हैं, आप इनको कितना मोटा रखना चाहते हो, कितना पतला। अगर आप 10 से ऊपर लोगे तो इसकी ये रेज मोटी हो जाएंगी, 10 से नीचे लोगे तो पतली हो जाएंगी। ऑफसेट पाथ का मतलब यही होता है। देखो यहाँ मैं एडजस्ट कर करके आपको दिखा देती हूँ, मैं 3 करती हूँ तो ये कितनी पतली हो गई है। अब ये सही है, ठीक है, पहले 10 थी ये।
Now we will change the colour, क्योंकि वहाँ पे टेक्स्ट वाइट में है तो ये भी किस कलर में चाहिए होगा, करेक्ट वाइट कलर में। अब इन सबको ये क्योंकि आउटलाइन स्ट्रोक करा था तो एक एक पार्ट में डिवाइड है, तो इन्हें ग्रुप ज़रूर कर लेना। अब मैं इसको एक्सपोर्ट कर लेती हूँ। सिंपली फाइल पे जाओ और एक्सपोर्ट का ऑप्शन एक्सपोर्ट फॉर स्क्रीन्स करो एंड then यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा पीएनजी सिलेक्ट करो और ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब हम फिर से प्रीमियर में वापस जाते हैं। सो, अब मैं उसको आर्ट बोर्ड को डाउनलोड कर लेती हूँ जो सनरेज वाला था ना, तो ये वाला हम देखते हैं कैसा हुआ इसका कलर, पिक्सलेट तो नहीं हो रहा। हाँ ये काफ़ी सही आया है, ठीक है। तो अब इसको आप एडजस्ट कर लेना, स्केल कम करनी है, राइट ले जाना है, लेफ़्ट ले जाना है, आप उसको अकॉर्डिंगली कर लेना। थोड़ा सा स्केल कम कर लेते हैं, काफ़ी बड़ा है। और जब भी, भी आप ऐसी एडिटिंग करो जहाँ पे आप कहीं किसी पर्टिकुलर एरिया में आप एडिट कर रहे हो, तो आप वहाँ पे जो ऑप्शंस होते हैं fifty percent, sixty percent, thirty percent, ये यहाँ पे जूम कर लिया करो, उससे आसान हो जाता है काम। स्टार्टिंग के डेज़ में मैं क्या करती थी, ऐसा पूरा एकदम वीडियो देखती थी, पूरा जैसे भी आपको रील फ्रेम में दिख रहा है, और फिर एडिट करती थी, तो मुझे समझ नहीं आता था कि उस एरिया में क्या हो रहा है। तो अब मुझे ईजिली शो हो पाता है। देखो सारा टेक्स्ट शो हो रहा है ना, तो सारा ध्यान आपका टेक्स्ट पे है। सो, अब इसको हम थोड़ा सा सेव कर लेते हैं, सेव करते रहना बीच बीच में, वरना ऐसा ना हो कि फ़ाइल डिलीट हो जाए, लाइट चली जाए। सो, ये कुछ इस तरह का है। मेरे को सनरेज़ वाला एलिमेंट अभी भी थोड़ा सा सही नहीं लग रहा है, इसको थोड़ा सा हम रील्स पे और भी वीडियो ला रहे हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.